Hello everyone, welcome to my channel Hindi tarot deck triple two. मैं हूं पल्लवी। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज मैं आप सभी लोगों के लिए लेकर आ गई हूँ फिर से एक और नई रीडिंग। और आज हम ये देखने जा रहे हैं कि आप जिस पर्सन के साथ डील कर रहे हो या जिनके लिए भी आप आज इस रीडिंग तक आए हो, क्या है इस पर्सन की असलियत। तो इस पर्सन के मन में, इनके दिल में आपको लेकर, आपके साथ को लेकर, इन सभी चीज़ों को लेकर क्या चल रहा है, उन सभी मामलों में इस पर्सन की असलियत देखने की कोशिश करी जा रही है। आपको बस इतना ज़रूर से ध्यान रखना होगा कि जब यहाँ पर रीडिंग हो रही हो तो उस दौरान पे आपको अपना पूरा का पूरा फोकस अपने पर्सन के ऊपर बनाए रखना है, जिनके बारे में, जिनकी असलियत के बारे में आप जानना चाह रहे हैं। तो चलिए शुरुआत कर लेते हैं और देख लेते हैं। फोकस अपने पर्सन के ऊपर बनाए रखिएगा।
अगर वीडियो पसंद आए, कनेक्ट कर पाएँ तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आपके पास नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच सके। चैनल पर पहले से ही जुड़े हुए हैं तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें और ग्रेटिट्यूड ज़रूर दें उस यूनिवर्स को, उस डिवाइन को जिनसे आप इस रीडिंग के दौरान अपने आप को कनेक्ट करना चाहते हैं। जो भी रीडिंग होगी वो जनरल, कलेक्टिव और टाइमलेस रीडिंग होगी। मैरिड अनमैरिड कोई भी पर्सन ये रीडिंग देख सकता है। ऑल साइन बेस्ड यहाँ पर रीडिंग होगी। जेंडर स्पेसिफिक नहीं होगा, यानी कि लड़का या लड़की कोई भी रीडिंग देख सकता है। कहीं कहीं पर आपको एनर्जीज वाइस वर्सा लगेंगी, यानी कि पॉसिबिलिटी है आपको ऐसा लगे कि ये एनर्जीज आपकी ही हैं, क्योंकि एनर्जीज चेंज होती रहती है। पर्सनल रीडिंग लेनी है आपको अगर, तो आपको एक ईमेल आईडी दिखाई देगी Hindi tarot deck triple two at the rate of Gmail dot com, तो उसके माध्यम से आप मुझ तक रीच आउट कर सकते हैं। उसके अलग मेरा कोई और पर्सनल नंबर नहीं है।
गाइड कीजिए universe please, divine please, archangels please, all angels please, spirit guide मुझे गाइड कीजिए, बताइए क्या है व्यूअर्स के पर्सन की असलियत, क्या है उनकी सोच। यूनिवर्स गाइड कीजिए, बताइए, गाइड कीजिए। देखिए यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि इस पर्सन की सोच शुरू भी आपसे ही होती है और ख़त्म भी आपके ऊपर ही आकर होती है। भले आप लोगों के बीच में कुछ भी चीज़ें क्यों ना चल रही हो, लेकिन आपके थॉट्स इनका पीछा कर रही हैं, वो इनका पीछा नहीं छोड़ रही हैं और इवन ये भी खुद भी आपके थॉट से अपना पीछा नहीं छुड़ा रहे हैं, ना छुड़ाना चाह रहे हैं। यहाँ पर आई लेटर नंबर वन यानी कि जनवरी मंथ बेहद ज़्यादा इम्पॉर्टेंट दिख रहा है। ये पर्सन डेफिनेटली आपके लिए वही पैशन रखते हैं जो पहले इनके मन में था, लेकिन यहाँ पर ये पर्सन इन सभी पैशंस को दिखाने की बजाय झूठ का ज़्यादा सहारा ले रहे हैं। जो भी आप लोगों के बीच में वजह है ना दूरियों की, उस वजह की वजह से, ठीक है।
इस पर्सन की ज़िंदगी में डेफिनेटली ना जैसे कलर्स जो है वो पूरी तरह से इनसे रूठ गए हों, इनसे दूर चले गए हों, तो वो चीज़ें इन्हें फील होती हैं। लेकिन ये पर्सन अपनी ज़िंदगी में उन रंगों को भर नहीं पा रहे हैं, तो वो चीज़ें इनके मन में चलती हैं। आप यहाँ पर कैंडल को बुझा हुआ देख सकते हो, जबकि मैंने बिल्कुल भी मूव नहीं करा कैंडल को, जो ये पूरी तरह से इंडिकेट कर रहा है कि ये पर्सन बहुत परेशान है। एकदम इन्हें ऐसा लगता है कि मेरी ज़िंदगी में अब कुछ भी नहीं बचा, मैं अब एकदम डेड एंड पे हूँ और यहाँ से ना मैं पीछे मुड़ सकता या सकती और ना मैं आगे बढ़ सकता या सकती, क्योंकि आगे का रास्ता ही बंद हो चुका है। तो वो चीज़ें इस पर्सन के मन में ना बहुत ज़्यादा चलती हैं। यानी कि आपके पर्सन भले आपको दिखाने के लिए कुछ भी दिखा रहे हो, लेकिन ये अपनी लाइफ में एक डेड एंड पे ऑलरेडी पहुँच चुके हैं, जिसे अब ये सॉल्व भी नहीं कर पा रहे हैं। देखिए यहाँ पर ये पूरी तरह से क्लियर दिख रहा है कि पर्सन बहुत रोते हैं, मतलब खून के आंसू जैसे रोते हो, एकदम अपने आप को लॉस्ट हुआ हुआ फील करते हैं कि मेरा जो हाल चल रहा है ना इस वक्त में, मैं उसे सही भी नहीं कर पा रहा या पा रही। तो वो चीज़ें ना इस पर्सन को अंदर ही अंदर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। इनको ऐसा लगता है कि मेरी लाइफ ना बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, लेकिन मैं नहीं बढ़ रहा या बढ़ रही। मेरी लाइफ में जो भी चीज़ें बढ़ रही हैं, जैसे वक्त तो जाता जा रहा है लेकिन मेरी सोच में कोई बदलाव नहीं आया, मेरे हालातों में कोई बदलाव नहीं आया, तो वो चीज़ें इस पर्सन को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे इस पर्सन को ये चीज़ें फील होती हैं कि मैंने ना जो रिश्ता पीछे खोया है या जिस रिश्ते को मैंने पूरा नहीं करा, उसने मुझे सबसे ज़्यादा निराशा दी है। यानी कि आपके साथ इनका जो भी रिश्ता जिस भी स्टेज पर आकर रुका है ना, जिस जिस भी स्टेज पर आकर ये पूरा नहीं हुआ है, वो स्टेज पर ही ये पर्सन आज तक अटके पड़े हैं और उसी को सोच सोच कर ये परेशान होते रहते हैं, निराश होते रहते हैं। अपने आप में रहने की बहुत ज़्यादा ये पर्सन कोशिश करते हैं, लेकिन यहाँ पर आपकी यादें इस पर्सन को अपने आप में रहने नहीं देती। इन्हें ये चीज़ें बहुत फील होती हैं। आपकी साइड से वो अटेंशन, वो प्यार ये पर्सन पाना तो चाहते हैं, लेकिन वो अटेंशन, वो प्यार इन्हें ना तो आपकी साइड से मिल रहा और ना इन्हें ये लग रहा कि आज की डेट में वो अटेंशन पाना इनके लिए सही भी है। तो ऐसी चीज़ें ना इन्हें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती रहती है। ये ना आप ही के साथ वापस से रीयूनाइट होना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि ये वापस इस कनेक्शन में जुड़ना नहीं चाह रहे हैं, लेकिन देखो आपके पार्टनर ना चीज़ों को बहुत प्रैक्टिकल वे में देख रहे हैं।
और वो प्रैक्टिकल भी इन्हें ये समझा रहा है कि जितना ज़्यादा आपको भूलने की कोशिश करे उतना ज़्यादा बेहतर इनके लिए रहेगा। बट थिंग is कि इन्हें फिर भी उतनी ही आपकी याद आती है। जैसे कहते हैं ना कि जिसको जितना ज़्यादा भुलाने की आप कोशिश करते हो वो आपको उतना ही ज़्यादा याद आता है या आती है। तो आप इस वक्त में वही काम कर रहे हो इस पर्सन की लाइफ में, इस पर्सन की सोच में, तो वो चीज़ें इन्हें फील होती हैं। इनके दिल में ये चीज़ें हैं कि शायद अब आप ना, जो भी रिश्ता टूटा है आप उस इमेजिनेशन से अब बाहर आ चुके हो, यानी कि अब आप इस पर्सन को इमेजिन भी नहीं करते हो, आप उस क्रॉस रोड से बाहर निकल चुके हो। जिस क्रॉस रोड पर ये खड़े हैं या जिस डेड एंड पर ये खड़े हैं वहाँ पर आप नहीं खड़े हो, तो वो चीज़ें भी इन्हें बहुत ज़्यादा फील होती हैं। एज एन देखो कि आपका और इनका दोनों का रास्ता बदल गया है और ये कोशिश में लगे हुए हैं उस रास्ते को जोड़ने की, वो कोशिश बस इनकी साइड से रह गई है, तो वो चीज़ें इन्हें फील होती हैं। यहाँ पर ए लेटर, वी लेटर, डब्लू, ये सभी मुझे काफ़ी क्लियरली दिखाई दे रहे हैं। इनके दिल में ये चीज़ें हैं कि आपने इस चीज़ को समझ लिया है कि दुनिया जो है वो प्यार, इमोशंस, जज्बातों से नहीं चलती है, और एक वक्त पे ये भी इस चीज़ को मान रहे थे, समझ रहे थे, लेकिन अब ये पता नहीं क्यों बार-बार आपकी तरफ खिंचाव महसूस कर रहे हैं, क्यों ये आपके लिए इमोशनली लो फील कर रहे हैं, तो वो चीज़ें इन्हें ना परेशान करती हैं, उन चीज़ों से ये सवाल करते हैं, ऐसा दिख रहा है। बहुत भटके भटके ये पर्सन रहते हैं। जैसे पॉसिबिलिटी है किसी कपल को देख लिया तो भटक, मतलब एकदम से आपकी याद इन्हें छू गई, आपको मिस करने लगे, तो ऐसा इनके साथ हो रहा है। और उस चीज़ को ये एक्सप्रेस नहीं कर पाते, उस चीज़ को बस देखकर घुटते ही हैं, स्ट्रेस ही लेते हैं, तो वो चीज़ें अब इस पर्सन के साथ हो रही है। पॉसिबिलिटीज़ ये भी बन रही है कि इस पर्सन की लाइफ में ना पेंटिकल्स को लेकर, पैसों को लेकर भी किसी तरह के इश्यूज़ हैं, यानी कि ये जितना अर्न कर रहे हैं, जितना कमा रहे हैं, वो इतना इनके हाथ में टिक नहीं रहा, वो सब चीज़ें ना इनकी खर्च हो जाती हैं, इनसे छूट जाती हैं, जिस चीज़ को लेकर भी ये पर्सन ना और ज़्यादा निराश हो जाते हैं। एक होता है ना इंसान उसके बाद ये सोचने लगता है कि यार जो जिस पे फोकस लगाने की कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ, वहाँ पर भी निराशा ही हासिल हो रही है।
यहाँ पर एन लेटर मुझे दिखाई दे रहा है। आपके पर्सन या आपसे ही ये रिलेट करते होंगे, जो भी आपको लेटर्स नंबर्स ये बताए जाते हैं तो ये उन्हीं से रिलेट करते होंगे। इनके दिल में ना ये चीज़ें चलती हैं कि ये ना जो भी प्रॉब्लम्स चल रही है उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के मामले में बहुत छोटे से रह गए हैं। मतलब इनके जो एक्शंस है, इनकी जो हिम्मत है वो बहुत छोटी रह गई है और इसी रीज़न की वजह से अब इनकी हिम्मत जवाब देने लगी है कुछ भी सॉल्व करने को लेकर। उन सभी चीज़ों को लेकर ये पर्सन अपने आप पर भी जैसे गुस्सा करते हो, फ्रस्ट्रेट होते हो और आसपास जो भी कोई है ना उन पर भी बस फ्रस्ट्रेट होते हो, तो उसकी भी पॉसिबिलिटीज़ बन रही है यहाँ पर। मतलब अपसेट रहते हैं ये। ये पर्सन ना डेफिनेटली जो आपको पीछे छोड़कर आगे बढ़े हैं ना, उस चीज़ का शौक मनाते हैं, उस चीज़ को सोच सोच कर मन ही मन में जैसे परेशान भी होते हो, तो ये यहाँ पर दिख रहा है। एज एन यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि ये पर्सन अभी भी आपको याद करके रोते हैं, लेकिन वो चीज़ें हैं कि अब ये पर्सन उस चीज़ को अपनी फैमिली मेम्बर्स को या अपने दोस्त यार को किसी को बता नहीं रहे हैं, इवन आपको भी नहीं बता रहे हैं। इनकी लाइफ ना किसी भी तरफ मूव नहीं कर रही है, वो चीज़ें इन्हें पता है कि मेरी लाइफ ना मुझे कहीं भी नहीं लेके जा रही है। इवन जैसे खुद का भी मन अब इन्होंने मार लिया हो, खुद से भी ये कहीं मूव नहीं करना चाहते हैं, तो वो चीज़ें भी इनके मन में चलती हैं हद से ज़्यादा। इनके ना साथ ऐसा हो रहा है जैसे कि इन्होंने ना मन ही मन में गिव अप कर दिया हो, वो इन्हें खुद भी फील होता है और ऐसा आपको भी दिख रहा होगा कि भाई इस इंसान ने ना गिव अप कर दिया मुझसे, क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि ये शायद कुछ कर नहीं पा रहे हैं या कर नहीं पाएंगे। ऐसा दिख रहा है इस पर्सन को ना औरों की खुशी बहुत प्यारी है, औरों की खुशी के बारे में ये ज़्यादा सोच रहे हैं अब बजाय अपनी खुशी के, क्योंकि अपनी खुशी को लेकर तो इन्होंने गिव अप कर दिया है, ऐसा इनके साथ हो रहा है हद से ज़्यादा। एटीट्यूड बहुत दिखाई दे रहा है मुझे इस पर्सन में, जैसे एक ढीठ किस्म के हैं, ऐसी एनर्जीज भी दिखी है। You letter C letter यहाँ पर दिखाई दिया, नंबर टू यानी कि फरवरी मंथ भी इम्पॉर्टेंट दिख रहा है। बहुत जल्दी वैसे भी ये पर्सन लग रहा है कि गिव अप कर भी देते हैं, बहुत जल्दी नेगेटिव भी हो जाते हैं, तो उस किस्म के मुझे ये पर्सन दिख रहे हैं।
इस पर्सन को ना ये चीज़ें तो समझ में आ गई है कि बिना आपकी इनकी लाइफ जो है बिल्कुल रेगिस्तान बन गई है। एज एन जैसे आप थे तो खुशियाँ थी, कलर्स थे और एक अजीब सी फीलिंग्स थी, वो सभी चीज़ें अब नहीं हैं और अब एकदम से लाइफ बिल्कुल बंजर ज़मीन के बराबर हो गई है, जहाँ पर जितना भी मेहनत कर लें, जितना भी इन्वेस्ट कर लें, वो सब बेकार ही रहेगा। तो वो चीज़ें भी इस पर्सन के मन में बहुत ज़्यादा चलती हैं और वो चीज़ें ही इस पर्सन को रुला रही हैं, वो चीज़ें ही इस पर्सन को एकदम से होपलेस कर देती हैं। तो ये भी यहाँ पर मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है, ठीक है। थोड़ा बहुत और देखते हैं। सपने बहुत देखते हैं ये पर्सन, यानी कि ख़याली पुलाव बहुत ज़्यादा देखते हैं या दिन में सपने बहुत ज़्यादा देखते हैं और ऑब्वियसली जो दिन में सपने देखे जाते हैं वो फुलफ़िल नहीं हो पाते, क्योंकि आप दिन में बस सपने ही देखते रह जाते हो, एक्शंस नहीं कर पाते हो। और ये पर्सन दिन में सपने देखकर पूरा नहीं कर पाते तो अपसेट होना शुरू कर देते हैं। उसके बाद बस इनका गुस्सा शुरू हो जाता है, फ्रस्ट्रेशन शुरू हो जाती है, लोगों से आर्ग्यूमेंट्स करने इनके शुरू हो जाते हैं। तो उसकी पॉसिबिलिटीज़ भी यहाँ पर बन रही है। नंबर नाइन, नंबर सिक्स यानी कि जून और आपका सितंबर मंथ, ये भी मुझे बहुत क्लियरली दिख रहा है। मुझे देखो काफ़ी लोगों के बीच में तो यहाँ पर फैमिली इश्यूज़ ही दिख रहे हैं कि फैमिली की वजह से ना इस पर्सन ने अपने प्यार की कुर्बानी कर रखी है। बट ये पर्सन जो इन्होंने कुर्बानी दी है ना, उसकी शिकन भी अपने माथे पर भी लाने नहीं देते होंगे, तो उस किस्म के इंसान दिख रहे हैं। जैसे हो सकता है ये पर्सन ना अपनी फैमिली को लेकर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, मतलब फैमिली के लिए ये डूब मरेंगे, तो वो मुझे यहाँ पर दिखा, ठीक है। या उनकी खुशियों के लिए हो सकता है भाई ऐसी फैमिली से ये बिलोंग भी करते हो, तो ऐसा कुछ यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। चलिए देखते हैं जिस इंसान से आप प्यार करते हो और क्या है इस इंसान की असलियत। साथ में राशियाँ भी बताई जाएंगी यहाँ पे कौन-कौन सी हैं। गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स व्यूअर्स के पर्सन की असलियत बताइए, गाइड कीजिए बताइए। देखो यहाँ पर दो कार्ड्स एक साथ आ गए, जिसमें पहला है आपका स्ट्रेस एंड दूसरा है टोटलिटी। पारिवारिक इश्यूज डेफिनेटली हैं यहाँ पे, कॉन्फ्लिक्ट यहाँ पर डेफिनेटली हैं, सक्सेस, अलोननेस, fighting, projection, the miser, completions and overall energy है फ्रेंडलीनेस। तो पॉसिबिलिटीज़ है यहाँ पे कि आप जिस पर्सन के लिए रीडिंग देख रहे हो, आप दोनों के बीच में ज्योग्राफिकली दूरियाँ हैं या फिर शुरुआती तौर पर ये रिश्ता लॉन्ग डिस्टेंस में ही रहा है। काफ़ी लोग यहाँ पर twin flame and soulmate connections में मुझे दिखाई दिए हो। एनर्जीज यहाँ पर एरीज, लियो एंड सैजिटेरियस, मेष, सिंह एंड धनु राशि, कैंसर, पाइसेस एंड स्कॉर्पियो, कर्क, मीन एंड वृश्चिक राशि, जेमिनाई, लिब्रा एंड एक्वेरियस, मिथुन, तुला एंड कुंभ राशि and Taurus, Virgo and Capricorn, वृषभ, कन्या एंड मकर राशि, ये सभी मुझे दिखाई दी हैं। ठीक है, नंबर यहाँ पर आप लोगों के लिए सेवन, यानी कि आपका जुलाई मंथ भी काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट दिख रहा है। देखो यहाँ पर ये चीज़ें हैं कि ये पर्सन ना आपको हद से ज़्यादा याद करते हैं। ठीक है, आपके साथ जो भी इन्होंने अच्छे पल जिए हैं, जिस पल में ये आपके दोस्त बने या आप इनके दोस्त बने, जिस पल में आप दोनों ने ख्वाब देखे, स्टेबिलिटी देखी, एक दूसरे के लिए आप दोनों लॉयल हुए, एक दूसरे के साथ इस कनेक्शन में आप जीना चाहते थे, सक्सेस होना चाहते थे, एक दूसरे को आपने जो एक वक्त पे सोलमेट माना था, आप मतलब एक दूसरे को देखकर जो आप दोनों में एक पॉजिटिविटी आती थी ना, एक अंदर ही से ही आपको अच्छा फील होता था, उन सभी फीलिंग्स को, उन सभी चीज़ों को ये पर्सन आज भी महसूस करते हैं, जैसे वो चीज़ें आज भी इनके आसपास है, उसे ये आज भी फील कर रहे हैं। और वही चीज़ें मैंने आपको कैंडल वैक्स से भी बताई थी कि आपके थॉट्स, जितने भी पल इन्होंने आपके साथ जिए हैं, वो पल इनका पीछा नहीं छोड़ रही है, ना ये उन्हें छोड़ना चाहते हैं। यहाँ पर ये चीज़ें दिख रही है कि वही पल तो इस पर्सन को इस कनेक्शन से उम्मीदें बंधाए हुए हैं या इस कनेक्शन में हारमोनी के लिए इन्हें रोके पड़े हैं, तो वो चीज़ें यहाँ पर है। इस पर्सन ने इन सभी फीलिंग्स को ना एक्सप्रेस करने की बजाय उन्हें अपने ही अंदर समेट कर रख रखा है। वो सबसे बड़ी गलती ये कर रहे हैं। रीज़न इनका ऐसा करने के पीछे की है कि यहाँ पर परिवार में काफ़ी लड़ाई झगड़े हुए हैं, इनके अपने परिवार से काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए हैं और ये इस कनेक्शन के लिए वो फाइट नहीं कर पा रहे हैं, वो सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं जो इन्हें मिलनी चाहिए। बल्कि यहाँ पर ऐसा दिख रहा है कि ये लड़ लड़कर अब थक गए हैं और लड़ लड़कर अब ये खुद ही अकेले पड़ गए हैं, ऐसा इन्हें लग रहा है कि अब ये अगर लड़ेंगे भी तो अल्टीमेटली यही यहाँ पर थक कर, हार कर और स्ट्रेस में बैठ जाएंगे, उसके अलग और कुछ इन्हें हासिल नहीं होगा।
तो ओवरऑल यहाँ पर ये चीज़ है कि भाई देखो, आपके पर्सन ना आपके लिए इस कनेक्शन के लिए लड़ नहीं पाए, वो चीज़ें इन्हें बहुत ही अंदर से परेशान कर जाती हैं, ये यहाँ पर है, ठीक है। इस कनेक्शन को ये जिता नहीं पाए हैं, वो चीज़ें इन्हें परेशान कर जाती हैं और इसीलिए ये पर्सन इतने ज़्यादा हेल्पलेस भी हो रहे हैं, इतने परेशान भी ये इसीलिए हैं और बस अपनी लाइफ को बस ये अकेले में ही जीना चाह रहे हैं, दूर होना चाह रहे हैं सबसे। तो ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर फील हुआ है। चलिए देख लेते हैं कहना आपसे ये क्या चाह रहे हैं। आप गाइड कीजिए और बताइए यूनिवर्स, व्यूअर्स के पर्सन के मैसेजेस दीजिए, बताइए अब ये कहना क्या चाह रहे हैं, गाइड कीजिए और बताइए universe. I am currently working on becoming the best version of myself. आपसे अब ये कहना चाह रहे हैं कि अब ये ना अपने आप पर काम कर रहे हैं एक बेस्ट वर्जन बनने के लिए, जिसमें ये करेजियस हों, जिसमें ये मेहनत कर पाएँ, लड़ पाएँ। I will come back for you. आपसे कहना चाह रहे हैं ये कि ये वापस से आपके पास आएंगे फिर भी इन सब चीज़ों के बाद। You are the best thing that happen to me, क्योंकि ये जानते हैं कि तुम वो इंसान थे मेरी ज़िंदगी में जो सबसे खूबसूरत हुए थे या सबसे बेस्ट चीज़ मेरी लाइफ में तुम ही को लेकर हुई थी। Please stay in my life, don't go. आपसे कहना चाह रहे हैं कि प्लीज़ मेरी लाइफ में ही बने रहना, मेरे से दूर मत जाना। You are beautiful, तुम बहुत खूबसूरत हो। I want to call और टेक्स्ट यू, मैं तुम्हें कॉल टेक्स्ट करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। I want to kiss you, मैं तुम्हें किस करना चाहता हूँ या चाहती हूँ। तो ये आपसे ये सभी मैसेजेस देना चाहते हैं, ठीक है। तो ये थी मेरी रीडिंग कि क्या है इस पर्सन की असलियत। I hope आपको रीडिंग के माध्यम से क्लियरिटी मिली हो, कनेक्ट कर पाए हो। अगर आपको क्लियरिटी मिलती है, कनेक्ट कर पाते हैं तो बताइएगा ज़रूर। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह से नई नई रीडिंग्स, नए नए टॉपिक्स लेकर आ सकूं और हम लोगों का साथ, हम लोगों का प्यार यूं ही बना रहे। आज के लिए बस इतना ही। Okay, bye bye.